नमस्कार। तो देखिए, हिमाचल प्रदेश में क्लास थ्री की भर्ती को लेकर जो है एक फॉर्मेट सामने आया है। अभी देखिए फॉर्मेट सामने आया है, परंतु इसके बाद अभी जो है क्या होगा, अभी तो एक रिपोर्ट जो है वो दे दी गई है। ये रिपोर्ट सरकार को पसंद भी आई है, ये कहा जा रहा है, परंतु जो एक दूसरी रिपोर्ट अभी आनी है, दूसरी रिपोर्ट अक्टूबर महीने तक जो है वो दे दी जाएगी और उसके बाद जो है वो नई भर्ती एजेंसी का फाइनल होगा, ये भी कहा जा रहा है। अब किस तरह का फॉर्मेट जो है वो अभी सामने आया है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि टैट की तरह जो है अब बच्चों को सेट भी देना पड़ेगा, यानी कि जैसे टीचर बनने के लिए आपको टैट का एग्ज़ाम देना पड़ता है, उसके बाद आप टीजीटी के लिए जो है वो एलिजिबल हो जाते हैं, उसी तरह अभी आपको जो है वो एक सीईटी exam देना पड़ेगा। ये सीईटी exam क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए सीईटी exam है ये, ये कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा, यानी कि बहुत सारी पोस्टें अगर निकली हैं तो उनके लिए एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। हरियाणा के बेस पर जो है ये टेस्ट बनाया गया है। अभी एक बार चेक करके देख लेना कि हरियाणा में जब फॉर्मेट बना था तो उसके बाद वहाँ पर क्या हुआ था, मतलब एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, कुछ सुनी सुनाई बातें थी, कहीं से सुना था, किसी से, कोई हरियाणा का जानने वाला मिला था तो वहाँ से मैंने सुना था कि क्या प्रक्रिया वहाँ पर रही थी। एक बार वहाँ से देख लेना, अभी मैं डिटेल में बात नहीं कर सकता क्योंकि सोर्सेज इतने एक्यूरेट नहीं है। अभी देखिए टैट की तरह सेट होगा, जैसे कि हरियाणा का पैटर्न जो है वो देखा गया है, ये कहा जा रहा है कि अपनाया जा रहा है। उसके बाद क्लास थ्री की भर्ती जो होगी इसकी दो फेज़ में होगी, ये कहा जा रहा है। सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और सीईटी होगा यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है वो होगा। अब सरकार जो है, सरकार ने या फिर एजेंसी जो कमेटी बनाई गई थी उस कमेटी ने जो है वो पेपर, एक, एक ऑफलाइन वे में पेपर हो उसके बजाय जो है वो ऑनलाइन वे पर जो है वो फोकस करने की बात जो है वो कही है कि ऑनलाइन पेपर जो है वो होना चाहिए। और नई भर्ती एजेंसी जो है वो बनाई जाएगी, इसमें एक अध्यक्ष होंगे और इसके अलावा एक उच्च प्रशासनिक अधिकारी होगा। ये जो है ये पेपर लीक की गुंजाइश ना हो और पारदर्शिता बनाई जा सके या फिर ये पारदर्शिता रहे, इसकी जो है वो ये श्योरिटी करेगा कि ये चीज़ें जो हैं वो हो सकें। और देखिए यहाँ पर अब और क्या है, इसके अलावा जो एजेंसी होगी इसमें ऑनलाइन पर फोकस करने की बात कही गई है और नई भर्ती एजेंसी का नाम जो है राजकीय चयन आयोग होगा। एग्जाम्पल के तौर पर ये तो सुझाव है, चलो नाम जो भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको, परंतु एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझाता हूँ। आपने क्या किया था, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का आठ सौ सत्रह का exam दिया था, रिजल्ट आ गया था, जिन लोगों ने टाइपिंग दे दी थी, फिर उनकी डॉक्यूमेंटेशन जो था वो वहाँ पर हुई थी। अब उसमें क्या हुआ था, उसमें आपसे प्रेफरेंस मांगी गई थी जब आपने डॉक्यूमेंटेशन दी थी। उसमें क्या था, उसमें आपसे अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज जो था प्रेफरेंस मांगी थी। फिर आपने अपने हिसाब से जो आपको टॉप अच्छे लगे थे वो आपने दिया हुआ, जैसे किसी ने स्टार्टिंग में एक्साइज का दे दिया हुआ क्योंकि रेगुलर पोस्टें थी, फिर उसके बाद higher to higher to lower आप जाते रहे होंगे। उसी तरह यहाँ पर भी मुझे लगता है होगा कि अगर आप ये टेस्ट पास कर जाते हैं तो उसके बाद जो भी पोस्टें निकली होंगी, जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की होगी, क्लर्क की होंगी या फिर कोई भी पोस्टें होंगी जिनके लिए ये exam होंगे। अब पचास exam होंगे, उनके लिए पहले पचास exam, उनके लिए पहले पचास ही पेपर होते थे, अब वैसा नहीं होगा। अब C B T C E T से गुजरना होगा आपको और फिर आप एलिजिबल जो है वो वहाँ पर जाकर हो जाएंगे। अब देखो एलिजिबल चलो ठीक है, आप वहाँ पर जाकर हो जाते हैं, आप टेस्ट कर लेते हैं, तो आपकी प्रेफरेंस देखी जाएगी और प्रेफरेंस के बेस पर फिर आपको नौकरी वहाँ पर फाइनल मेरिट लिस्ट पर दे दी जाएगी। ये बात जो है वो कही जा रही है। तो ये फॉर्मेट सामने आया है। अभी मैं TELEGRAM पर और भी डिटेल आपको बता दूंगा अगर कोई मिलती है। At the rate all exam thirty one करके अपने TELEGRAM से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल भी जो है वो मिल जाएगा। ये तो मैंने बेसिक सा फॉर्मेट आपको समझा दिया यहाँ से कि किस तरह से जो है वो exam हो सकते हैं, परंतु अभी भी अक्टूबर में जो है वो दूसरी रिपोर्ट आनी है। अभी अभी जो है वो अभी कौन सा महीना है, अगस्त महीना चला हुआ है। अगस्त के बाद सितंबर आएगा, सितंबर के बाद जो है वो अक्टूबर आएगा और अक्टूबर महीने में ये रिपोर्ट आएगी और उसके बाद जो है वो नई भर्ती एजेंसी का फाइनल जो है वो होगा, ये यहाँ पर कहा गया है। तो टैट की तरह सेट होगा, बेसिक सा कॉन्सेप्ट तो ये है और हरियाणा का पैटर्न अपनाया गया है और देखते हैं कि क्या होता है। हम तो यही उम्मीद करते हैं कि नई सरकार है तो जल्दी से जल्दी जो करे। अब तो लगभग आठ दस महीने तो हो ही गए हैं, अभी भी प्रक्रिया स्टार्ट कर दी जाए तो दो तीन महीने तो exam होने को लग ही जाएंगे। तो अभी तो लग रहा है कि अक्टूबर में अगर दूसरी रिपोर्ट आती है तो उसके बाद जो है वो एजेंसी का फाइनल होगा। होपफुली कि पब्लिक सर्विस कमीशन जो exam ले रहा है, जिसने जिन बच्चों ने कंडक्टर का exam भरा था उन्हीं का शेड्यूल आ जाए, जो सब इंस्पेक्टर का इंतज़ार कर रहे हैं उसी का कुछ कर दिया जाए, और भी जो exam H P S S C के पुराने हैं उन्हीं का कुछ कर दिया जाए, तब भी बहुत बड़ी बात होगी यहाँ पर। परंतु खैर देखते हैं, जो भी सामने आएगा आपको बता दिया जाएगा। अभी तो जो पता चला था वो मैंने आपको बता दिया। At the rate all exam thirty one TELEGRAM से सर्च कर लेना और भी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी। That's all, thank you, thank you very much.